आप सबका बहुत बहुत स्वागत है ट्वेंटी दिसंबर की Pre Market report के अंदर। सबसे पहले Nifty और bank nifty का हालचाल देखेंगे, इतनी मूवमेंट क्यों आ रही है उसके पीछे के रीजन समझेंगे, मेरी पोजीशन का आउटकम, एफ I I D I का डेटा, उनकी इंडेक्स में और फ्यूचर में पोजीशन क्या है, कौन सा स्टॉक आज अप था कौन सा डाउन था, उनके पीछे के रीजंस क्या थे, पूरे मार्केट का ओवरव्यू देखेंगे और उसके बाद चलेंगे वर्ल्ड मार्केट पे। वर्ल्ड मार्केट क्या दिखा रहा है, एशिया, यूरोप, अमेरिका। उसके बाद हमें समझना होगा कि इंडियन एडीआर्स फिलहाल क्या शो कर रहे हैं, डाउ फ्यूचर और गिफ्ट Nifty की मूवमेंट ट्रैक करेंगे और अपकमिंग इवेंट और फाइनली टेक्निकल के साथ पूरे वीडियो को खत्म करेंगे। तो चलो ज़्यादा बातें ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो Nifty, हमारे पास गैप अप खुलने के बाद एक बार शार्प सेल ऑफ तो आया, लेकिन दस बजे के बाद डीआईआई टोटली एक्टिव थे, दे धनाधन दे धनाधन बाइंग हुई। आज सबको पता था कि रिलायंस की न्यूज़ थी, उसके चलते Nifty को ऊपर तो जाना ही जाना था। Nifty सॉरी रिलायंस के अंदर हमारे पास विंडफॉल टैक्स है वो डिक्रीज हुआ था, उसकी न्यूज़ कल रात को ग्यारह बजे आई, इसलिए मैंने कल के वीडियो में कवर नहीं हो पाई, आज मॉर्निंग में उतना टाइम नहीं मिला मुझे। तो उसके चलते सबको पता तो था कि बाइंग होगी, लेकिन दस बजे तक तो पूरे रिटेलर को निकाल दिया, फिर धीरे धीरे जा करके बाय करते गए, इंस्टीट्यूशंस थे वो। bank nifty और खतरनाक, खुलते ही दो तीन कैंडल इतनी बड़ी बड़ी बनी थी, ये आप ध्यान से देखोगे तो हमारे पास forty seven thousand nine fifty से लेकर के सिक्स फिफ्टी, तीन सौ पॉइंट तो हंसते खेलते उड़ा दिए, फिर धीरे धीरे up and down up and down हो गया था। ये हमने प्रेडिक्शन कल ही कर लिया था। इस वीडियो में देखो मैंने बताया था कि ये पूरा टाइम पास करेंगे, कहीं जाने नहीं देंगे मार्केट को। और उसके भी पहले वाले वीडियो में हमने बताया था कि अभी थोड़ा सा रुक जाना, सेल ऑफ कर दो तो सबसे बेटर है। तो अब देखो दो तीन दिन से कहीं मार्केट जा नहीं रहा है। मेरा आज फिर भी ठीक ठाक प्रॉफिट हो गया, बारह हज़ार जैसा बना हुआ है और ये पोजीशन मेरी अभी भी कैरी फॉरवर्ड है। और कल इसमें मैं कुछ करने वाला नहीं हूँ, जहाँ खुलेगा दस ग्यारह बजे मैं इसको स्क्वायर ऑफ करूँगा, नेक्स्ट पोजीशन पे शिफ्ट हो जाऊँगा, क्योंकि मैं एक कॉन्फ्रेंस में हूँ तो मुझे उतना टाइम मिल नहीं पाएगा कल ट्रेडिंग करने का। और कल शायद इस टाइम पे आपको वीडियो भी ना मिले। परसों मॉर्निंग में मैं ट्राई करूंगा कि अगर घर पे वापस आ गया तो बता दूंगा। यस, डीआईआई देखो तीन सौ करोड़ का बाई किए हुए हैं, एफआईआई ने छह सौ करोड़ का, मतलब देख रहे हो ये अब बहुत शांति बनी हुई है। हमें मार्केट में मूवमेंट देखने को मिल रही है क्योंकि हम वन मिनट टू मिनट देख रहे हैं। अगर आप एक घंटे का टाइम फ्रेम देखोगे तो कुछ ज्यादा हिलचाल वहां पे नहीं है। देखो ये कल का डेटा, हमारे पास कल रिटेलर्स पूरे के पूरे बुलिश थे, ढाई लाख कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे उन्होंने कॉल के बाय किए हुए थे और पुट शॉर्ट करके रखा था डेढ़ लाख का। सामने प्रो और एफआईआई दोनों ही सेल मार के बैठे हुए थे। खुलते ही नीचे आने का रीजन था वो रिटेलर्स, रिटेलर्स बुक करते गए होंगे, दे धनाधन दे धनाधन नीचे आए होंगे और फिर इत्मीनान से प्रो ने और एफआईआई ने अपनी पोजीशन है वो बुक की होगी या फिर बनाई होगी। बाद में दो बजे के बाद भी वहां बहुत अप एंड डाउन मूवमेंट हो रही थी। वो क्यों हो रही थी वो समझो। प्रो अपनी पोजीशन बना रहे थे, ये आप देख रहे हो माइनस दो लाख कॉन्ट्रैक्ट, यहाँ पे माइनस दो लाख, कॉल और पुट दोनों बेच करके गए हुए हैं। सेम वे में एफआईआई ने भी आज अच्छी खासी पोजीशन बनाई हुई है, यहाँ पे तीन लाख साढ़े तीन लाख और यहाँ पे साढ़े चार लाख क्वांटिटी।
अब मजे की बात यह है कि इसमें से बहुत सी पोजीशन हाइड होगी। कल हो सकता है कि आपको एक हाफ है वो तो एकदम साइलेंट मिले, मतलब प्रो है वो इनिशियल टाइम फेज में मान लो कि एक्टिव होंगे तो सुबह आपको कुछ करने ही नहीं देंगे। दोपहर के बाद 12 बजे के बाद बड़ी मूवमेंट आएगी। उससे उल्टा भी हो सकता है कि मान लो कि अर्ली मॉर्निंग में ही हमारे पास बहुत जबरदस्त मूवमेंट आ गई, तो उसके बाद वाले में ट्रेड करने मत जाना, पीछे वाला टाइम वो टाइम वेस्ट जैसा ही होगा। लेकिन यहाँ पे पिक्चर थोड़ी सी और क्लियर हो रही है कि एफ आई आई का व्यू कहाँ पे गया हुआ है, सब कुछ ग्रीन है ग्रीन। यहाँ पे आप देख रहे हो बारह सौ करोड़ का हमारे पास ग्रीन देखने को मिल रहा है। कहाँ पे बाइंग हुई है? Nifty और bank nifty में। Nifty में सबसे ज्यादा, bank nifty में चार सौ करोड़ जितना। और यहाँ से ध्यान से देखो, bank nifty में बत्तीस हजार करोड़ की बाइंग हुई है, जबकि फिन Nifty में सिर्फ थर्टी फाइव थाउजेंड का सेल ऑफ मारा हुआ है। ये तो आज एक्सपायरी निकल गई, तो इसको अगर आप इग्नोर करोगे ना तो ये thirty two thousand, thirty five thousand और जोड़ दो तो फोर जीरो फोर्टी थाउजेंड करोड़ की यहाँ पे हमारे पास इंडेक्स ऑप्शन के अंदर बाइंग हुई है। एग्जैक्टली हमें ये नहीं पता चल रहा है कि ये कॉल ऑप्शन है या पुट ऑप्शन है। घूम फिर के क्या देखने को मिल रहा है हमको कि यहाँ पे ऑप्शंस के अंदर बाइंग हुई है। कल जिस साइड भी मार्केट बैठे उसी साइड रहना, कुछ ज्यादा जादू मंत्र करने मत जाना, फंसोगे, बुरी तरीके से फंसोगे। देखो आज पूरी तरीके से मैनेज किया, पच्चीस स्टॉक अप पच्चीस डाउन, ऑयल और बैंक हमारे पास गवर्नमेंट के थे वो अप थे, जबकि ऑटो आईटी डाउन था। कोल इंडिया नेस्ले भागे हुए थे, जबरदस्त भागे हुए थे, जबकि अदानी विप्रो उन सब जगह पे प्रॉफिट बुकिंग थी। कोल के अंदर न्यूज थी कि वहां पे प्रोडक्शन है वो बढ़ने वाला है बारह परसेंट से, तो वहां पे बाइंग देखने को मिला। नेस्ले के अंदर स्टॉक स्प्लिट का न्यूज था, लेकिन ये सबको ट्रेड मत ही करो, कल हो सकता है तीन चार परसेंट डाउन ही खुले या फिर तीन चार परसेंट अप खुल जाए, अब फंस जाओगे। <laughs> एडवांस और डिक्लाइन में भी <laughs> क्या बताया अभी, ये दोनों ही मैनेज करके चल रहे हैं, यहाँ पे भी सेम टू सेम थे। यस, एशियन मार्केट अगर देखा हो तो वो ऑलमोस्ट मिक्स ही है हमारे पास, दो मार्केट डाउन थे, बाकी चार है वो अप है। यूरोपियन मार्केट डाउन था कंपेरेटिवली, अमेरिकन मार्केट अभी पूरा नहीं खुला हुआ है तो इसको इग्नोर करो, कल अर्ली मॉर्निंग में देख लेना क्या देखने को मिल रहा है। चलो डाउ फ्यूचर फिलहाल तो गैप अप दिखा रहा है, तो उसी के चलते हमारे पास गिफ्ट Nifty भी दिखा रहा है कि कल गैप अप होगा, लेकिन अभी पूरी रात बाकी है तो अभी कुछ जज करना मतलब नहीं बनता। ऑयल ने थोड़ा सा ब्रेक लगाया हुआ है। यस, आने वाले इवेंट देखो, कल जापान का बैलेंस ऑफ ट्रेड होगा, अर्ली मॉर्निंग जापान क्या कर रहा है वो देख लेना। दोपहर को हमारे पास ब्रिटेन और जर्मनी, मतलब यूरोपियन मार्केट कल जिस साइड भी जाएगा उस साइड ही हमारा मार्केट जाएगा, उसके चांस मैक्सिमम है। क्यों? क्योंकि एफ आई आई उस तरीके की पोजीशन बना करके गए हुए हैं। एक बात समझ लो, जैसे इन दोनों का डेटा आपको न्यूज में देखने को मिले, अगर वो डेटा अच्छा आ रहा है तो बात साफ है, एफ आई आई को पहले से वो पता था, वो दोपहर के बाद दे धनाधन दौड़ाएंगे। फाइन, चलो टेक्निकली मार्केट कहीं भी नहीं गया है, अभी पॉज ही ले रहा है, ये अभी दोनों साइड जाने की प्रोबेबिलिटी रखता है। अभी देखने को तो ऐसा लग रहा है कि ऊपर ही जाएगा, क्योंकि ये इतने बड़ी हमारे पास वीक बनी हुई है। सेम वे में यहाँ पे भी bank nifty नीचे तो आने की ट्राई कर रहा है, लेकिन बायर एक्टिव है। लेकिन हुआ क्या है, कॉल राइटिंग सबसे ज़्यादा हुई है, बट चेंज इन ओआई में देखोगे तो पुट राइटिंग भी भर भर के हुई है। मतलब पूरा कंफ्यूज करने वाला डेटा जनरेट किया हुआ है। मैं अगर आपको बताऊं तो कल हो सके तो ट्रेड अवॉइड करो, अच्छा प्रॉफिट बन सकता है अगर आप सही साइड में बैठे तो, लेकिन अगर गलत साइड में गलती से बैठ गए तो अकाउंट भी साफ हो सकता है। कुछ दिन हमें ब्रेक भी लेना चाहिए, हर रोज ट्रेड करना जरूरी नहीं होता है, करना भी है तो एक आध ट्रेड करना, और वो भी 12 बजे के बाद, क्योंकि वीक्स ऑलरेडी हाई था, जैसे जैसे वीक्स कम होगा आपको दिक्कतें हो सकती है। Fine, so that's all in this video. Please like and subscribe. पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लो, आते रहते हो तो लाइक करो। Thanks a lot.